डिजिटल भारत के निर्माड हेतू, सरकार ने कई कदम उठाए हैं। जैसे डिजिटल भुक्तान का विस्तार, पोस्टल पेमेंट बैंक, समान सेवा केंद्रों का विस्तार, इसी श्रंखला में ग्रामीर भारत में पंचायती राज मंत्राले की यह कड़ी पंचायतों के परिवर्तन हेतू है। E-gram व्राज एप्लिकेशन पंचायतों के संचालन के लिए उप्योगी एकिकृत टूल है, जिससे पंचायतों में किये गए कारियों की प्रभावी निगरानी सरलता से की जा सकती है। इस एप्लिकेशन से ना किवल पंचायतों की गतविधियों की रिपोर्टिंग में सुधार होगा, बलकि योजना की व्यापक्ता बढ़ेगी। इग्राम सुराज एप्लिकेशन से किसी भी ग्राम पंचायत की पूरी जानकारी एक ही स्थान पर मिल जाएगी। जैसे सरपंच, पंचों और पंचायत सच्यू का विवरण, वित्त विवरण, परिसंपत्ति का विवरण, ग्राम पंचायत विकास योजना, जीपीडीपी में की गई गतविधियां, जन्गरना 2011, मिशन अंतियोद है, सर्वेक्षन रिपोर्ट आदि, इग्राम सुराज एप और जिला इस्तर के प्रतिनीधियों के पास उतक्रष्ट जानकारी सुलब होगी, इग्राम सुराज में डेटा इंट्री की संख्या को तर्क संगत बनाया गया है, इसमें उप्योग करता के लिए यूजर फ्रेंट्ली इंटरफेस और सरल नेविकेशन भी है, इग्राम सु प्रेंट्री के प्रेंट्री के साथ जुड़े होने के कारण सार्वजिनिक व्यकी निग्रानी भी वास्विक समय के आधार पर की जा सकती है, पंचायत की जानकारी को सुविधा जनर और शीग्र उपलब्ध करने के लिए उपियोग करता नागरी, गूगल प्ले स्टोर से इग्राम सुराज मोबाइल एप भी डाउनलोड कर सकते हैं, अब यह जानकारी आपकी उंगलियों पर होगी, मोबाइल एप के माध्यम से चैनित पंचायत के सदस्यों की जानकारी, पंचायत की गतविधियां, गतविध का नाम, योजना का नाम और राशी, चुने गए व की जा सकती है, सुचना तक्नीक का प्रभावी उप्योग करना ही इस प्रनाली का उद्येश है, सशक्त पंचायतों से ही होगा सशक्त भारत का निर्मार, इग्राम सुराज एप्लिकेशन देश की पंचायतों को समर्पित है, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा इग्राम सुराज एप्लिकेशन शुरू किया जा रहा है